गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम लोग बहुत ही मज़ेदार टॉपिक फोबिया पे बात करेंगे। अक्सर हम अंधेरे से डरते हैं, महिला से डरते हैं, शादी से डरते हैं, पानी से डरते हैं। तो यहाँ पे जो डरने का जो शब्द है उसके लिए बहुत बढ़िया वर्ड है फोबिया। तो यहाँ पे सबसे पहले फोबिया का अर्थ हम लोग समझेंगे, डर या भय। यानी फोबिया का अर्थ जो होगा वो क्या होगा? डर या भय। अब यहाँ पे देखिए कुछ रूट वर्ड है जिसको हम लोग गौर करते हैं। यहाँ पे जैसे गाइनो है, तो गाइनो का मतलब होता है स्त्री, स्त्री या महिला। यहाँ पर गेमी का याद रखिएगा विवाह। यहाँ पे ऑप्थेल्मो मतलब याद रखिएगा आँख, न्यू मने नया, प्लूटो मने अमीर, और क्रोनो मतलब कालक्रम, कालक्रम। तो ये देखिए इसका रूट वर्ड है। आपको ये सारे वर्ड में वो वर्ड आपको देखने को मिलेगा। बहुत ही आसान है, समझिएगा बेसिक स्तर से। जहाँ पे ट्रिक होता है उस ट्रिक को मैं समझाने का प्रयास करता हूँ, तो एज ए इसको ट्रिक मानिए। तो यहाँ पे गाइनो याद रखिएगा स्त्री या महिला, गेमी विवाह, ऑप्थेल्मो जहाँ भी लगा रहे तो आँख समझिएगा, न्यू नया, प्लूटो मने अमीर, क्रोनो मतलब कालक्रम। ठीक है, ये सारे आपका जो रूट वर्ड है इससे आपको कई एक हज़ार मीनिंग बन सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल जो आपको दिमाग में रखना है यही अर्थ रखना है। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पे हमने बताया कि फोबिया का मतलब होता है डर। क्या होता है? डर। पहला जो वर्ड है गाइनोफोबिया, तो हमने यहाँ पे बताया कि गाइनो मतलब क्या होता है? स्त्री। तो किससे डर होना चाहिए भाई? तो स्त्री से, स्त्री से डर। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो महिलाओं से डरते हैं, है ना। खास करके आप देखा जाए तो आप अगर अमेरिकन कल्चर में चले जाइए तो वहाँ पे स्त्रियों से लोग ज़्यादा डरते हैं कि अगर वहाँ पे हम मैरिज करें कब छोड़ दे, कब चला जाए। तो वहाँ पे जो भय होता है महिलाओं से उसको हम लोग बोलते हैं, है ना, गाइनोफोबिया। दूसरा है गेमोफोबिया। गेमो हमने यहाँ पे बता दिया, गेमी सबसे आया है जिसका अर्थ होता है विवाह, यानी विवाह से डर।
ऐसे बहुत सारे बंदे मिल जाएंगे जिसको विवाह के नाम से ही डर होता है, है ना। वो डरता है कि विवाह कर लेंगे तो हम कैसे अपने आप को झेल पाएंगे, है ना। ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। लेकिन जिन किन्हीं को अगर विवाह से डर लगता है, शादी से डरता है, उसको हम लोग, है ना, गेमोफोबिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गेमोफोबिया। इसके बाद यहाँ पर हमने बताया ऑप्थेल्मोफोबिया, आँख से डर। आप किसी के आँख को देख करके ही डर जाते हैं कि अगर, अगर बच्चा को आप बुलाते हैं आ जाओ, तो वो आपके आँख को पढ़ता है और वो आपके पास चला होता है। लेकिन यही आँख को गुड़ेर करके ऐसे बोलिए आ जाओ, तो वो आपके आँख को पढ़ लिया कि ये अभी गुस्से में है, या फिर आँख से आप पता लगा लेते हैं कि वो किस मोमेंट में है। तो आँख से जिसको डर लगता है, जैसे अक्सर लोग बोलता है कि ब्राउन आँख से हमको बहुत ज़्यादा डर लगता है। जिन लोगों का आँख जो है ब्राउन होता है उससे थोड़ा डर लगता है। तो यहाँ पे जो आपका आँखों से डर हो गया वो हो गया आपका ऑप्थेल्मोफोबिया। हम बताएं जहाँ भी ऑप्थेल्मो लगा हुआ रहे तो आप समझ जाइए आँख की बात कर रहा। इसके बाद केटोफोबिया, sexual intercourse, शारीरिक संबंध से जिसको डर लगता है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो शारीरिक संबंध करना नहीं चाहते हैं, बनाना नहीं चाहते हैं। तो जिनको भी डर लगता है, हालांकि उसके लिए समाज में बहुत सारा वर्ड आप उसको बोल दें बात अलग है, लेकिन जिसको भी उस तरह का डर है, शारीरिक डर, उसको बोलते हैं कैटोफोबिया। इसके बाद जेनोफोबिया, सेक्स से डर, कामोत्तेजना से डर, है ना। आप देखते होंगे बहुत सारे ऐसे लड़का होते हैं जो काफ़ी शर्मीला होते हैं और विवाह के दिन भी उसको डर लगता है, अपनी पत्नी से ही डर लगता है। तो इसका कारण है कि हो सकता है कि ये चीज़ से उसको डर लगता हो, है ना। तो जो सेक्स से डरता है उसको हम लोग बोलते हैं जेनोफोबिया। इसके बाद न्यू फोबिया, न्यू माने नया, बदलाव, न्यूनेस, बदलाव से जिसको डर लगता है उसको बोलते हैं न्यूनोफोबिया। जैसे आप देखते हो कि दिन प्रतिदिन आपका काफ़ी टेक्नोलॉजी आ जाने के कारण बहुत सारे अचानक बदलाव हो रहे हैं, तो ये बदलाव से बहुतों लोगों को डर लगता है। एक ज़माना था जब चिट्ठी पत्री का ज़माना था तो लोगों को वही अच्छा लगता था। जैसे जैसे मोबाइल आ गया है, परिवर्तन हो रहा है, उसके डर जो है बढ़ते जा रहा है, है ना। उसका शारीरिक जो आपका एक्टिविटी है वो काफ़ी आपका शिथिल पड़ता जा रहा है। तो जिसको भी बदलाव से डर लगता है उसको बोलते हैं न्यू फोबिया। प्लूटोफोबिया यानी धन से डर, वेल्थ। किससे डर? तो वेल्थ से डर यानी धन से डर। आपको एक चौराहे पे अगर आपके पास कुछ नहीं है, रात भर सुता दिया जाए तो आप हो सकता है कि रात में आपको अच्छी नींद आ जाए। लेकिन अगर आपके शरीर में एक किलो का सोना बांध के सुता दिया जाए तो आप रात भर नहीं सोइएगा, तो वो आपका जो सोना हो गया, धन हो गया, वो डर है नहीं। या फिर आपको एक रुपया का बोरा आपके माथा के अंदर रख दे, है ना, और बोले रात भर सो जाओ, तो आप नहीं सो सकते हैं, क्योंकि उसको वहाँ पे आपको डर लगेगा कि कोई मेरा मूड़ी ना काट दे, है ना, कोई हमको मार ना दे। लेकिन अगर आपका एक ऐसा तकिया जिसमें कुछ भी भरा हो उस पर सुता दिया जाए तो रात भर आप सो जाएंगे। तो धन से डर। आप देखते होंगे कि जो बड़े आपके रईस लोग होते हैं, अमीर लोग होते हैं, वो सोने से पहले बीस बार ताला को ऐसे चेक करते हैं कि लगल है कि नहीं लगल है। नहीं, रात उसको फोबिया हो जाता है कि हमने ताला को बंद किया कि नहीं, क्योंकि उसको डर है धन का कि कोई धन लूट करके ले ना जाए। धन का डर उसका अंदर समाये हुए है। गरीब आदमी देखे तालों न लगाता है, खराटा मार के सुतता है। तो यहाँ पे अगर हम प्लूटो की बात करें तो प्लूटोफोबिया मतलब धन से डर। क्रोनोफोबिया, कालक्रम से डर। आप डरते हैं कि फिर से वो समय नहीं आ जाए, क्योंकि अगर एक गरीब व्यक्ति है जिसके घर फूस के हैं, घर चूता है, रहने लायक नहीं है, तो देखिएगा बरसात के महीने से उसको बहुत डर लगेगा, क्योंकि वो बरसात आने से पहले ही सहम जाता है, डर जाता है कि बरसात आएगा, वर्षा होगा, पूरा मेरा सब कुछ भींग जाएगा, तहस नहस होगा, रहने का कोई जगह नहीं मिलेगा। तो इस तरह से अगर आपका डर, जो कालक्रम से आप डरते हैं, जो समयानुतराल से आप जो डरते हैं, उसको बोलते हैं क्रोनोफोबिया। इसके बाद देख लीजिए एक वर्ड है जेनोफोबिया। जेनोफोबिया मतलब होता है बाहरी सभ्यता संस्कृति से डर। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो हुआ था उसमें आपका ये भी एक कारण था कि जो आपका विदेशी सभ्यता संस्कृति था वो धीरे धीरे हमारे देश पर आपका हावी होता जा रहा था, जिसके कारण यहाँ के लोग जो थे आपका डरे थे, सहमे थे, है ना। तो जिसको भी बाहरी सभ्यता संस्कृति से डर लगता है उसको हम लोग बोलते हैं जेनोफोबिया। तो आप यहाँ पे अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि फोबिया का मतलब क्या होता है, डर और भय। यहाँ पर आपने बताया कि वोमेन यानी स्त्री से डर, यहाँ पर मैं यानी शादी से डर, शादी से डर, यहाँ पे आँख से डर, आँख, यहाँ पर शारीरिक संबंध, संबंध से डर, इसके बाद कामोत्तेजना, कामोत्तेजना से डर, नयापन, नयापन से डर, यहाँ पर धन, दौलत, दौलत से डर, कालक्रम, कालक्रम से डर, और यहाँ पे बाहरी सभ्यता संस्कृति से डर, बाहरी सभ्यता संस्कृति से डर। तो यहाँ पे आप देखिए, ये आसानी से आपको फोबिया शब्द आपको समझ में आ गया होगा। फिर कल हम जो है अच्छे अच्छे फोबिया जैसे शब्द को लाएंगे और उसको हम डिटेल से बताएंगे। तो यहाँ पे आपने रूट वर्ड भी देख लिया कि क्या ट्रिक है। अगर ये सारे वर्ड लगा रहे तो हमको ये अर्थ समझना है, जिसमें आपका गायने लगा रहे तो महिला समझना है, गेमी तो विवाह समझना है, ऑप्थेल्मो तो आँख समझना है, न्यू नया, प्लूटो अमीर और क्रोनो मतलब कालक्रम। तो आप आसानी से समझ गए होंगे कि फोबिया का क्या अर्थ है और कौन सा फोबिया, इसका अर्थ क्या होता है। क्लियर है? तो नेक्स्ट बार हम फिर हम नए टॉपिक के साथ आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।